मंत्री शी नरेंदर मोधी जी ने भाशन दिया और G20 को कहा कि अंतर राष्ट्रिय सहयोग होना चाहिए काले धन से रड़ने के खिलाफ, काले धन इखटा करने वालों के खिलाफ, मनी लॉंडरिंग के खिलाफ जो काले धन को सफेद करते हैं उनके खिलाफ, जो शेल कंपनिया हैं दुनिया भर में उनके खिलाफ, जो टैक्स मुक्त जगए हैं, टैक्स एवन जो हैं, उनके खिलाफ हमारे प्रधान मंत्री ने अपनी बुलुंद आवाज उठाई, और मांग की की G20 को इस विचैव पर नेत्री को दिखानी की जरूरत है, अठारवा जी ट्वेंटी सिकर, अठारवा पहला नहीं, दूसरा नहीं, दस्वा नहीं, अठारवा जी बीस सिकर संबेलन होने वाला हैं, एक प्रधान मंत्री के चहीते दोस्त, प्रधान मंत्री के पसंदीदा उद्योग पती, पुंजी पती, ने शेल कम्पनियों का इस्तिमाल किया है, सेवी के सारे नियमों का उलंगन हुआ है, ये सब खुला सा आज अकबारों का, साथियों, 2014 नवंबर में, आस्ट्रेलिया के शहर ब्रिस्बेन में, नौवा जी ट्वेंटी शिखर संबेलन हुआ है, वहाँ हमारे प्रधान मंत्री शी नरेंदर मोधी जी ने भाषन दिया, और जी ट्वेंटी को कहा, कि अंतर राश्ट्रिय सहयोग होना चाहिए, काले धन से लड़ने के खिलाफ, काले धन इकटा करने के वालों के खिलाफ, कि मनी लॉंडरिंग के खिलाफ जो काले धन को सफेद करते हैं, उनके खिलाफ जो शेल कंपनिया हैं दुनिया भर में, उनके खिलाफ जो टैक्स मुक्त जगए हैं, टैक्स एवन जो हैं, उनके खिलाफ हमारे प्रधान मंत्री ने अपनी बुलूंद आवाज उठाई और मांग की, कि जी ट्वेंटी को इस विचैफ पर नित्री को दिखानी की जरूरत है, अगले हफ्ते नौ तारीक को जानी की आज से नौ दिन बाद नई दिल्ली में अठारवा जी ट्वेंटी शिकर, अठारवा पहला नहीं, दूसरा नहीं, दस्वा नहीं, अठारवा जी बीस सिकर सब्मेलन होने वाला। और आज सभी अकबारों में, अमरीका के अकबार, इंगलेंड के अकबार, हमारे देश के अकबारों में खुलासा हुआ है। जिस तरीके से, एक प्रधान मंत्री के चहीते दोस्त, प्रधान मंत्री के पसंदीदा उद्योक पती, पुंजी पती, ने शेल्व कंपनियों का इस्तेमाल किया है, सेवी के सारे नियमों का उलंगन हुआ है, यह सब खुलासा आज अकबारों में है। मैं इस पर ज्यादा नहीं कहूंगा अभी, पांच बजे को राहूल गांदी जी आपको संभोजित करेंगे। विस्तार से राहूल जी इसके बारे में आपसे बाचीत करेंगे आज शाम पांच में। मैं बस यही कहूंगा कि 28 जैन्वरी से लेकर 28 मार्च दो महिने में कॉंग्रेस पार्टी ने प्रधान मंत्री से सो सवाल पूछे। यह हम अडानी के हैं कौन श्रिंख्रा है। हमने यह सवाल उठाए। रोज हम तीन सवाल उठाया करते थे। आप देख रहे हैं पीछे मेरे पीछे आप देख रहे हैं हम अडानी के हैं कौन अंग्रेजी में और हिंदी में और अलग-अलग भाशाओं में यह छपा गया। सौ सवाल हमने पूछे प्रदानमंत्री से। हमने प्रदानमंत्री को कहा माननिय प्रदानमंत्री जी चुपी तोड़िये। और हमने एक ही मांग की कानूनों का उलंगन हुआ है। लिवेश में पारदर्शता नहीं है। शेल कंप्णियों का भारी इस्तेमाल किया गया है। बीस हजार करोर रुप्या जो यह अडानी के शेल कंप्णियों में पाए गये हैं। इसके असली मालिक कौन है। इसकी कोई जानकारी नहीं है। हमने सो सवाल पूछे। राहुल जी ने साथ फेबरिवरी को लोगसभा में आपने भाशन दिया। और आप जानते हैं वो भाशन दिने का एक नतीजा। वीस दिन बाद उनका डिस्कॉलिफिकेशन हो गया। लोगसभाई। यह बहुत गहरा मामला है। यह अडानी का मामला नहीं है। यह मोडानी का मामला है। प्रधान मंत्री और अडानी के बीच में क्या रिष्टा है। यह असली मुद्दा है। मैं ज्यादा और कुछ नहीं कहूंगा आज सुबह। पांच बजे को राहुल जी जिनोंने विश्ले एक साल से सवाल उठाया है। संसत के अंदर उनको भुगतना पड़ा। चार महने के लिए वो डिस्कौलिफाई हुए। और हमने हमारी पार्टी ने हमारे पार्टी के मंच से सौ सवाल उठाये। और एक ही मांग की और आज मैं वो मांग धोराता हूं कि जेपीसी का गठन होना अनिवारिय है। अगर आप सच्चाई जानना चाहते हैं। अगर देश को सच्चाई जाने की इच्छा है। हकीकत क्या है राज क्या है एक मात्र रास्ता जेपीसी का रास्ता है। तो आज भी हम जेपीसी की मांग धोराते हैं। आज का जो बड़ा खुलासा हुआ है। मद फिल एक बात यही सावित करता है कि हमारे संस्था नाकाम हुआ हैं। नियमों का उलंगन हुआ है। आंख खुला है और कानून का उलंगन हो रहा है। नापके नीचे कानूनों का उलंगन हो रहा। कि सरकार की पूरी जानकारी होने के बावजूद यह उलंगन हो रहा है तो सिर्फ एक ही मांग है जेपीसी का घठन होना जरूरी है अभी वक्त है कि जेपीस जेपीसी का घठन हो और जान शुरू हो और डीटेल इसके बारे में राहुजी आप से पांच बज़े को कि हम आप से पांच जरू रहा है तो में राह थ ability नेक है help रिस जान कि सारो है कि ने आप और जाख से जाल Kitchen जाद से अवक्त है कि बाववारा जे में बाई